कभी कभी हम रोटियां बनाते हैं तो हमारा आटा बच जाता है और उस बचे हुए आटे से हम रोटियां नहीं बनाना चाहते हैं, तो उसी आटे से आज हम आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करेंगे जो खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो आज हम उस आटे से बनाएंगे परतदार खस्ता कचौड़ी। ये कचौड़ियाँ खाने में इतनी टेस्टी होती हैं कि एक बार अगर आपने इनको बनाकर खा लिया ना तो आप इनको बार बार इसी तरीके से बनाकर खाएंगे। तो फिर चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ पर जो आटा लिया है वो रात का बचा हुआ आटा है। आप इन कचौड़ियों को फ्रेश आटा गूंद कर भी बना सकते हैं। तो इसी आटे में हम ऐड कर लेंगे एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स, साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे आधा छोटी चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हम हथेलियों की सहायता से रगड़ कर डालेंगे और स्वाद अनुसार हम ऐड कर लेंगे नमक और सभी चीज़ों को हम आटे में अच्छे से मिला लेंगे। तो इन कचौड़ियों को बनाते समय हमें एक बात का ध्यान रखना है कि आटा हमारा ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, यानी ये थोड़ा सा टाइट ही होना चाहिए। तो सारी चीज़ों को हमने बढ़िया से मिला लिया है। तो आटे को अब हम साइड में उठाकर रख देंगे और इसके लिए हम स्टफिंग तैयार करेंगे। अब हम एक पैन लेंगे, इसमें डालेंगे हम एक छोटी चम्मच साबुत धनिया, एक छोटी चम्मच जीरा, सात से आठ काजू, तीन सूखी खड़ी लाल मिर्च और नौ से दस करी पत्ता डालकर इनको धीमी आंच पर हम रोस्ट कर लेंगे। हम इन खड़े मसालों को लगातार चलाते हुए धीमी आंच पर रोस्ट कर लेंगे। दो से तीन मिनट के बाद आप देखेंगे कि इनका कलर चेंज होने लगा है और इनमें खुशबू भी आने लगी है। मैं इनको हिलाकर दिखाती हूँ तो आप इनकी आवाज़ से समझ सकते हैं कि ये अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम इन मसालों को एक बाउल में शिफ्ट कर लेंगे जिससे ये जल्दी से ठंडे हो जाएं। जब ये मसाले ठंडे हो जाए तब हम इनको मिक्सी में डालकर दरदरा पीस लेंगे। ये देखिए मैंने इनको दरदरा पीस लिया है। आप देख सकते हैं कि मैंने इनको ना बहुत ज़्यादा महीन और ना बहुत ज़्यादा मोटा रखा है। अब पैन में हम दो बड़ी चम्मच तेल लेंगे और इसको गर्म कर लेंगे और जब ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए तब हम गैस की फ्लेम को धीमा कर लेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच साबुत खड़ी धनिया। इसको हम हथेलियों से रगड़ कर डालेंगे। इनको चलाते हुए हम थोड़ा सा भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे चार से पाँच बारीक कटी हुई हरी मिर्च और हरी मिर्च को भी हम थोड़ा सा भूनेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से हरी मटर के दाने को भी हम चला लेंगे। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे मूंगफली के दाने और हरी मटर और मूंगफली के दानों को हम दो से तीन मिनट के लिए भूनेंगे। गैस की फ्लेम को हम धीमा ही रखेंगे। दो से तीन मिनट के बाद हम इसमें ऐड करेंगे बॉईल किए हुए तीन बड़े साइज के आलू और आलूओं को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और जो हमने ड्राई मसालों का मिक्सचर तैयार किया था वो भी इसमें ऐड करेंगे। इसको डालने से समोसों का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। जब आप इस मिक्सचर से समोसों को बनाएंगे तो ये बहुत ही टेस्टी बनेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच आमचूर पाउडर, तीन से चार पिंच हींग। हींग डालने से समोसों का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। गैस की फ्लेम को लो मीडियम करेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और इनको तीन से चार मिनट तक हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे। आलू को हम प्रेस करते हुए मिलाएंगे, जिससे कुछ पीस इसमें मैश हो जाएंगे और कुछ साबुत रहेंगे। इससे आलू का टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। तो लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया। हरी धनिया को भी हम इसमें मिला लेंगे। कचौड़ी के लिए स्टफिंग तैयार है। अब हम इसको एक बाउल में शिफ्ट कर लेंगे, जिससे ये जल्दी से ठंडी हो जाए। अब हम आटे की इतनी बड़ी एक लोई लेंगे और इसके ऊपर हम सूखा आटा लगा लेंगे और इसको हम बेलन की सहायता से बेल लेंगे। तो हम इसको थोड़ा सा पतला ही बेलेंगे। तो इस पर हम सूखा आटा लगाकर इसको बढ़िया से बेल लेंगे। ध्यान रखिएगा, हमें इसको ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, हमें इसको पतला ही बेलना है। तो इस तरीके से हमने इसको इतना बड़ा बेल लिया है और आप देख सकते हैं कि हमने इसको इतना पतला रखा है। अब हम चम्मच की सहायता से इस पूरी रोटी पर शुद्ध देसी घी लगा लेंगे। तो घी को हम मेल्ट करके ही लगाएंगे। अगर आप घी नहीं लगाना चाहते हैं तो आप इस पर बटर भी लगा सकते हैं। बटर को भी मेल्ट करके लगाएं। हम रोटी पर सूखी मैदा को स्प्रिंकल कर लेंगे और स्पून की सहायता से हम मैदा को भी इस पर अच्छे से लगा लेंगे। पूरी रोटी पर हमें घी और मैदा को अच्छे से लगा लेना है। अब हम इसके इस किनारे को इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और दूसरी साइड को भी हम इतना फोल्ड कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर भी घी लगा लेंगे। तो घी को हम दोनों साइड पर अच्छे से लगा लेंगे। अब हम इसके ऊपर मैदा स्प्रिंकल कर लेंगे और चम्मच की सहायता से हम मैदा को दोनों किनारों पर बढ़िया से लगा लेंगे। हम एक बार इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेंगे। फिर बेलन की सहायता से हम हल्के हाथों से इसको चार से पाँच बार रोल करेंगे। इसके ऊपर भी हम घी लगाकर मैदा को अच्छे से लगा लेंगे। इस प्रोसेस को करने से ये फ़ायदा होगा, जो कचौड़ी हमारी बनकर आएगी उसमें परतें हमारी बहुत अच्छे से आएंगी। अब हम इसको इस किनारे से इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। हमें इसका एक टाइट रोल बनाकर तैयार करना है। टाइट हाथों से फोल्ड करते जाएंगे। इसे हम दो भागों में डिवाइड कर लेंगे। इसको हम थोड़ा सा आराम से कट करेंगे कि जो इसमें लेयर्स हैं वो आपस में चिपके ना। इसे हमने इसको दो बराबर भाग में डिवाइड कर लिया है। तो अब हम इसके इस भाग को ऊपर करते हुए इसको हथेलियों की सहायता से इस तरीके से प्रेस करते हुए दबाएंगे और फिर हम इस पर थोड़ा सा सूखा आटा या सूखी मैदा डालकर इसको बेलन की सहायता से बेल लेंगे। तो हम इसको टाइट हाथों से नहीं बेलेंगे, तो हमें इसको हल्के हाथों से बेलना है ताकि इसकी लेयर्स आपस में चिपके ना। तो इस तरीके से हमने इसको बेल कर तैयार कर लिया है और आप देख सकते हैं कि कचौड़ी में कितनी अच्छे से लेयर्स दिख रही हैं। अब हम इसके बीच में स्टफिंग को रख लेंगे। कचौड़ियों में हम स्टफिंग बहुत ज़्यादा नहीं रखेंगे, हम इसमें उतनी ही स्टफिंग रखेंगे जितनी कचौड़ी हमारी आसानी से फोल्ड हो जाए। अब हम कचौड़ी के चारों तरफ पानी लगा लेंगे। अब हम कचौड़ी को फोल्ड कर लेंगे। तो इसको हम आराम से इस तरीके से करते हुए फोल्ड कर लेंगे। तो इसको हम आराम से फोल्ड करेंगे ताकि स्टफिंग हमारी बाहर ना निकले। हम इसके इस भाग को थोड़ा सा चिपकाते हुए अंदर की ओर दबा देंगे। ये लीजिए, हमारी पहली कचौड़ी बनकर तैयार है। इसी तरीके से हम सारी कचौड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम इन कचौड़ियों को फ्राई करेंगे। इसके लिए कढ़ाई में ऑयल ले लेंगे और ऑयल को हम गर्म कर लेंगे। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा ही ऑयल ले रहे हैं कि कचौड़ियाँ हमारी इसमें अच्छे से डिप हो जाएं। कचौड़ियों को सेकने के लिए एक बात का ध्यान रखिएगा कि ऑयल हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, इसको हम नॉर्मल गर्म ही करेंगे। तो ऑयल को चेक करने के लिए हम इसमें थोड़ा सा आटा डालेंगे। तो आप देख सकते हैं कि आटे के पास बबल्स आने लगे और ये धीरे धीरे ऊपर आ रहा है।
यानी कि तेल हमारा एकदम परफेक्ट गर्म है। हम कचौड़ियों को इसमें एक एक करके डालेंगे और गैस की फ्लेम को हम धीमा रखेंगे। हमें इन कचौड़ियों को बिल्कुल धीमी आंच पर सेकना है। इन कचौड़ियों को सेकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन जब ये सिक कर आती है तो इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। बीच में हम इनको चलाते भी रहेंगे। अगर आप इन कचौड़ियों को तेज आंच पर सेकोगे तो इनका टेस्ट बहुत ही बेकार आएगा, साथ ही ऊपर से तो सिक जाएंगी पर अंदर से कच्ची भी रह जाएंगी। अब देख सकते हैं कि कचौड़ियों का कलर चेंज हो गया है और ये देखने में थोड़ी सी खस्ता लगने लगी है। तो फाइनली हमारी कचौड़ियाँ सिक कर तैयार हैं। अब इनको ऑयल से निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि इन कचौड़ियों में परतें कितने अच्छे से खिलकर आई हैं। कचौड़ी हम आपको फोड़ कर दिखाते हैं तो आप देख सकते हैं ये कितनी खस्ता है और इसकी हर परत आप देख सकते हैं कि अलग-अलग दिख रही है। तो ये परतदार खस्ता कचौड़ी का वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।